आई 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 होली आई ते होली बिच का माल हुग गया कर्मोर होली एक ऐसी कहानी है जहां पर बहुत ही सारे अलग-अलग संस्कुतियों का मिलन हुआ है There is an intermingling of different cultures in the film and बहुत ही अलग-अलग जगह से लोग आते हैं film के अंदर जहां पर उनकी अपनी समस्याइं होती है और किस तरीके से होली के दिन उनकी समस्याओं का हल निकलता है वो है कर्मोर होली इस फिल्म में 18 साल की बहुत ही थिल्दुली सी लड़की है जिसे बहुत ही सजना सवरना पसंद है और क्योंकि यहां पर सारे NRIs हैं तो वो एक मात्र लड़की है जो इंडिया से अमेरिका जाती है और क्योंकि वो कहीं उसका एक सपना है एक अक्ट्रस बनने का पता नहीं वो बनती है या नहीं लेकिन उस उमर में सबको ऐसा लगता है कि हाँ मैं मिस्सिंडा बनना चाहती हूं तो वो भी अक्ट्रस बनना चाहती है और कहीं पर जाकर जब वो इतने सारे बहुत ही modern लोगों के साथ रहती है उस एक दिन के लिए है तो वो अपने आपको भी उस ही रंग में ढालना चाहती है यह कैसी फिल्म है जो एक अपना एक दूसरा रास्ते पर चल रही है और अपना एक दूसरा लक्ष निर्धारत गिया है इसलिए I think it is more of an amalgamation of the Indian film industry and the international cinema आई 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 होली होली आई ते होली बिच का माल हो गया